घर या प्लोट खरीदने के लिए कुण सा मोसम ठीक है आप मोसम का इसमे क्या लेना देना ये भी आप सोच रहोंगे लेकिन जब आप प्लोट या अपना फ्लेट परचेज करते हैं उस टाइम पे ये बहुत जरूरी है कि वो बरसात का मोसम है ये बरसात का मोसम आपको क्लियरली बता देगा कि जिस जगे आप प्लोट परचेज करना चाहरे है वहाँ की सराउंडिंग क्या है या फिर जो फ्लेट आप देखना चाहरे है उस फ्लेट की कंडिशन क्या है इंदर रेनी सीजन तो आप अगर प्लोट देखना चाहरे हैं किसी भी जगाब रहें तो बरसात का मौसम जो है वो दी बेस्ट सीजन है आप देख सकते हैं कि जो सराउंडिंग में जो वाटर है उसका स्टेटस किया है जो वाटर सी जो सीवेज लाइन्स है या जो भी आपका पानी की निकासी का जो वास्ता है वो किस तरीके से है तो यह सब चीज जो है हम लोग देख सकते हैं बड़ी आसानी से देख सकते हैं कि पानी किस तरीके से चिपा हुआ है या चिपाया गया है या फिर आसपास कहीं ऐसा कोई जगह तो नहीं है जहां इसमेल का एक पोसिबिलिटी बनता है most of the time क्या होता है कि जो बिल्डर्स हैं वो अपनी सराउंडिंग्स को बड़े-बड़े बैनर के साथ में कवर कर देते हैं और उस कवर के पीछे जो है ना कुछ ऐसे गार्वेज प्लेसिस होते हैं जो दिखाई नहीं पड़ते और बरसात में जब वहां पर पानी पड़ता है या बरसात के टाइम जो सीजन है उस टाइम बड़ी बद्बू निकलती है तो बरसात का मोसम मेरे प्लोट का तो मैं बोली चुका हूँ फ्लेट्स में आपका क्या होगा कि आपको क्लियर दिखाई पड़ जाएगा कि आपके बातरूम के अंदर तो कोई नमी नहीं आया है या फिर जो घर के अंदर तो किसी दिवारों पर नमी नहीं है तो ये सब जब चीज देखते हैं अब तो तब आपको क्लियर हो जाएगा कि भई बरसाद का मुसम आपके लिए कितना important है वैसा ही जो है जब आप घर बनाते हैं और घर में shift करते हैं तो बरसाद का मुसम आपको बता देता है कि भई आपके घर का हाल क्या है कितना पानी उसके घर के अंदर आ रहा है या किस तरीके से दिवारों पर नमी आ रही है तो जो लोग प्लोट या फ्लैट पर चीज करना चाहरे है उनके लिए इस मेरी वीडियो में जो पहला पॉइंट है वो यही है कि आपको उस जगह को देख लेना चाहिए बरसाद के मौसम में कि वहां की सड़कों का क्या हाल है और उस सहर या उस टाउन का और उसके आसपास की जो में रोड या हाईवेज है हाईवेज पर तो पानी नहीं रुकेगा लेकिन जो उस टाउन की सीटी की जो रोड्स है उस पे क्या पानी का स्टेटस है, पानी कितना जमाओ है, या पानी की कितने निकासी है, तो ऐसा जब आप आप आपजर करेंगे, तो rest of the points जितने भी हम लोग बोलते हैं कि प्लोट पर्चेज करने के टाइम पे आपको ये देखना चाहिए, वो देखना चाहिए, वो टेकनिक मेरा इतना ही हो और मैं फिर आपके साथ में कुछ एक जगे आपको उसो करूंगा कि जहां मेरे पॉइंट ओभी से यह बी बेस्ट प्लेस है जहां आपको इस टाइन प्लोट परचेज कर लेना चाहिए